वाट्सुप गाईज आपका फिर एक बार स्वागत है आज खिस अनोखे गैजट से भरी वीडियो में तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं धेर सारे गैजट के साथ एक दुनिया का सबसे छोटा सा ड्रोन जिने आप चाहो तो Amazon या फिर Online Store से परचेस कर सकते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को करके सबस्क्राइब बाजू में आने वाले बेल आईकॉन को भी आल पर रखे ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियो की नौटिफिकेशन आपको मिलती रहे पिक्सल बर्ट्स गाइस पिक्सल बर्ट्स गूगल की बनाई हुई खास एर बर्ट्स है जिसमें आपको काफी सारे स्मार्ट फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जी हाँ क्यूंकि इसका डिजाइन काफी यूनिक होता है और ये आपके कानों में कमफर्टेबली काफी आसानी से फिट हो जाता है जिसे आप अपने मुबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं जिसके बाद आप इसमें मीजिक को हाई कॉलिटी के स्पिकर के साथ सुन पाएंगे और बस इतना ही नहीं इसमें आप इनकमिंग कॉल्स को रिसीव करके नॉइस कैंसलेशन फीचर के साथ कॉल्स पर क्लियरली बात कर पाएंगे और साथी इन एर बड्स में आप किसी भी लैंग्वेज को ट्रांसलेट करके भी सुन सकते हैं और इन बड्स की ब्लूटूथ रेंज भी काफी दूर तक होती है और इसकी बैटरी लाइफ की बात करें तो ये बड्स आपको लगबग 5 घंटे तक की बैटरी लाइफ प्रोवाइट करते हैं जिसे आप डिस्चार्ज होने पर इसके केस में रखकर आसानी से चार्ज कर सकते हैं तो गाइज आपको इबड्स कैसे लगए हमें प्लीज कॉमेंट करके बताना ना भूलें वैसे तो प्रिंटिंग मशिन्स काफी बड़े होते हैं मैं उन टेक्स्ट प्रिंटर्स की बात नहीं कर रहा है यानि कि मैं कपड़ों पर प्रिंट करने वाले प्रिंटर्स की बात कर रहा हूँ जो काफी महेंगे आते हैं जिसे कि उसे हर कोई खरीद नहीं सकता तो इसी सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए इस खास पॉर्टेबल और दुनिया के सबसे छोटे से प्रिंटर को बनाया गया है जिसका साइज सच में काफी छोटा होता है जिसे आप अपने बैग में भी आसानी से रख सकते हैं तो आप बात कर लेते हैं इसे यूज करने की तो आपको पहले अपने Android और फिर iOS मुबाइल से इस प्रिंटर को वाइफाई के जरीए कनेक्ट कर लेना है और साथी आपको इसके ऑफिचल एपलिकेशन को भी अपने मुबाइल में डाउनलोड कर लेना होगा जिसके बाद आप इस एप के जरीए टेक्स्ट इमेज को अपलोड करके आपको प्रिंट होने वाले सर्फेस पर इस प्रिंटर को रखकर स्लाइड कर देना है जिसके बाद आपकी अपलोड हुई टेक्स्ट कुछी सेगेंड्स में प्रिंट हो जाएगी और आप इसे काफे सारे surface पर इस्तिमाल कर सकते हैं जैसे कि clothes, wooden, plastic, mobile bag cover, papers और यहां तक की skin पर भी print कर सकते हैं और इसकी battery भी आपको लगातर 6 गंटे तक battery life provide करती है जिसे आप charge खत्म होने पर फिर से recharge करके इस्तिमाल कर सकते हैं तो guys अगर आप भी किसी भी चीज़ पर प्रिंटिंग करना चाते हैं तो यह device आप के लिए एकदम perfect choice होगी जट अल्ट्रा guys वैसे तो market में drones तो काफे दरागे available होते हैं लेकिन जैसे जैसे उनके features बढ़ते हैं तो वैसे ही उनका size भी बढ़ता चला जाता है यानि कि जितने अच्छी features के drone को आप purchase करेंगे तो उनका size भी उतना ही काफी बढ़ा होता है तो अगर आप एक छोटी से drone की तलाश में हैं तो एक बर इस खास jet ultra drone को देख लीजिए क्यूंकि ये दुनिया का पहला सबसे छोटा सा और हलका drone है जिसे मोटा कमनी ने तयार किया है जिसे आप अपने घर में और बाहर आसानी से उड़ा सकते हैं इसे control करने के लिए इसके साथ आपको एक remote control भी दिया जाता है जिसका इस्तिमाल करके आप इस drone को control कर पाएंगे और इस drone में एक छोटा सा high quality वाला camera भी inbuilt होता है जिसके live recording को आप अपने mobile में easily देख सकते हैं और इस drone से आप काफी सारे अतरंग स्टन्स को भी कर पाएंगे कुछ इस तरह से और इस drone में 3 speed और 6 gyroscopes inbuilt होते हैं जिसे आप 100 feet तक की range में लगबग 5 minute तक उड़ा सकते हैं और इस drone से खेल कर होने के बाद आप इस drone को इसके controller में आसानी से रखकर अपने bag में carry कर सकते हैं तो आपको ये छोटा सा drone कैसा लगा हमें प्लीज कमेंट करके बताना ना भूले शेफ मैन, फ्रेंट्स आपके घर में फ्रिश तो जरूर होगा ही होगा तो उनका size तो आपको पता ही है कि वो कितने बड़े होते हैं लेकिन उनके size के हिसाब से वो बने होते हैं home use के लिए तो आप आप देखिए portable छोटे size वाले एक car freezer को जिसमें आपको 4 liter तक की storage capacity देखने को मिल जाती है यानि कि आप इसमें छोटी छोटी 6 क्यानों को आसानी से रख सकते हैं और इसमें आप खाने के चीज़ों को भी बड़े आसानी से रख सकते हैं और इसे power on करने के लिए आपको इसकी पिछले हिस्से पर एक on-off switch दिया जाता है जिसे switch करके आप इस fridge को power on कर सकते हैं और इसमें आपको 2 temperature modes भी मिलते हैं यानि कि अगर आपको खाने की चीज़ को गर्म करना है तो आपको इसे hot पर switch कर देना है और अगर आपको cold temperature चाहिए हो तो आपको इसे cold पर switch कर देना होगा जिसके बाद आपकी 1% drinks cold हो जाएगी और इसकी power source की बाद करें तो इसे आप 2 तरीके से power source दे सकते हैं एक है DC 12 volt जिसे आप अपने कार में लगा कर इसे on कर सकते हैं और दूसरा AC 110 volt जिसे आप अपने घर में इस्तिमाल कर सकते हैं तो आपको इस फ्रिच पसंद आ चुका है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए अटमोफ तो अगर आपके घर के सामने खुबसुरत नजारे नहीं हैं और आप सुबह उटकर नए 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 नजारे देखना पसंद करते हैं तो आप इस स्मार्ट विंडो को अपने घर पर लगा सकते हैं जो अपने साथ एक भैतरीन डिस्पले रखता है वो भी 4K Ultra HD कॉलिटी में जिसमें आप काफी सारे खुबसुरत नजारे को शोग कर सकते हैं और इसे कंट्रोल करने के लिए इसे आपको अपने स्मार्ट फोन से कनेक्ट कर लेना है जिसके बाद आप इस मल्टिपल विंडोज में 1000 से ज्यादा 4K इमेज़ेस को और विडियोस को शोग कर सकते हैं और साथी इसमें आपको वाइबरेट यानि की बेस्फिल स्पिकर्स भी दिये जाते हैं और इसकी कनेक्टिविटी की रेंज भी काफी धूर तक होती है जिसे आप अपने घर पर ना होने के बावजूद भी कंट्रोल कर सकेंगे और इसका खास फीचर ये है कि इस विंडो में एक हिडन सीसी टीवी क्यामरा भी इन बिल्ट होता है जो लाई विडियो आपको अपने मुबाइल में सेंड कर देता है जिसे कि आप अपने मुबाइल से कही से भी अपने घर पर निगरानी कर सकते हैं तो गाईज आज की वीडियो आपको कैसी लेगे हमें प्लीज कॉमेंट करके बताना ना भूले और साथ ये अगर आपको ये वीडियो पसंदा चुकी है तो इसे लाइक एंड शेर भी कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल के नए वीजिटर हैं तो चैनल को करके सब्सक्राइब आजू में आने वाली बेल आइकाउन को भी आल पर रखिए ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियो इसकी नौटिफिक्शन आपको मिलती रहे तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ अब तके लिए टेक केर